अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चैंपियन कप को कैसे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड डिस्क्राइब करेगा, मुझे तो ये समझ नहीं आ रही। पाकिस्तान का एक बॉलर जो जब वो बॉलिंग करवाने आता है, 10 over complete करता है, उसको रन पड़े होते हैं 90।
Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
10 ओवरों में 90 रन खा के जाता है वो, 9 की इकोनॉमी से खाता है।
Oh, no, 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 no.
लेकिन जब वो बैटिंग करने के लिए आता है तब वो 16 गेंदों पर 42 रन मारता है, 260 के स्ट्राइक रेट से बैटिंग करता है, 6-6 छक्के मारता है। चैंपियन कप का अंदाज़ा आप यहाँ से अच्छे से लगा सकते हैं, क्या स्टैंडर्ड है चैंपियन कप का, पिचेस कैसी हैं वहाँ पर। पहले टीम जो भी बैटिंग करती है उसका तो हाथ में इख्तियार होता है कि हमने आज मैच जीतना ही है। वो टॉस होते ही पता चल जाता है पहली टीम बैटिंग करने वाली को कि ये तो हमारी जीत पक्की कंफर्म ही समझो। जो भी टीम पहले बैटिंग करने आती है साढ़े तीन सौ, तीन सौ साठ, तीन सौ सैंतालीस ऐसे रन बनाती है, और जो दूसरी टीम है वो 200 भी नहीं करती। लेकिन आज का जो मैच था उसमें सेकंड टीम में जो भी बैटिंग करने के लिए आई उन्होंने फाइट बैक ज़रूर किया, वो भी बॉलर की वजह से। एंड पे आके बॉलर ने थोड़ा सा अच्छा खेला। चैंपियन कप में जितनी भी सेंचुरीज बनी है ऑलमोस्ट हर मैच में कोई ना कोई सेंचुरी मारकर जा रहा है, ये तो बात कंफर्म है। लेकिन जितनी भी सेंचुरी लगी है अभी तक उनमें से सबसे फेवरेट सेंचुरी आप लोगों की वो होनी चाहिए जिसने बाद में आकर बैटिंग की, क्योंकि जो बाद में आकर बैटिंग करती है उन लोगों के लिए कुछ भी नहीं बचता, बस बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन में वो खेल रहे होते हैं। तैयब ताहिर, इसने सेकंड इनिंग में आकर सेंचुरी मारी है। मेरे लिए तो सबसे इंपॉर्टेंट सेंचुरी ये है, क्योंकि इससे पहले जो सेंचुरी मारी इसी मैच में वो मारी है Saim Ayub ने। अब Saim Ayub की डिमांड चेक करो आप, Saim Ayub ने अब 156 रन तो बना लिए, 120 के स्ट्राइक रेट से 156 रन तो उसने बना लिए चैंपियन कप में, लेकिन उसकी डिमांड पता क्या है, वो अगले 3 साल पाकिस्तान के गले पड़ने वाला है, पाकिस्तान टीम की तरफ से खेलने वाला है, क्योंकि उसने सेंचुरी जो मार दी है, अब इतना तो हक बनता है ना, बत्तीस बत्तीस पैंतीस पैंतीस मैचेस के बाद उसको ये राइट दिया जा सकता है कि अगर आप डोमेस्टिक में एक सेंचुरी लगा लेते हो आपका हक बन जाता है कि आप इंटरनेशनल में आओ, पाकिस्तान टीम की तरफ से खेलो, बत्तीस बत्तीस मैच में पाकिस्तान टीम का बेड़ा गर्क करवाओ, और बोनस में आपको एक वर्ल्ड कप फ्री दिया जाएगा।
No, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
एक वर्ल्ड कप में आप नहीं चलते कोई बात नहीं, वो फ्री होगा, वो आपका ट्रायल होगा, क्योंकि आपने डोमेस्टिक में सेंचुरी जो मारी है, ओ भाई ऐसी सेंचुरी पे तो यही है हमारी तरफ से। और Saim Ayub को पता किस चीज़ की ज़रूरत है, Saim Ayub को एक कोच की ज़रूरत है, और वो कोच Saim Ayub को पता क्या एडवाइस देगा, वो एडवाइस ये देगा, खुदा का वास्ता है आप इंटरनेशनल से रिटायर हो जाओ, आप डोमेस्टिक क्रिकेट खेलो, क्योंकि वहाँ पर आप अच्छी परफॉर्मेंस देते हो। आपको यही करना चाहिए, इंटरनेशनल को अलविदा कर देना चाहिए, डोमेस्टिक आपको खेलना चाहिए। दोस्तों आप ले, ये, ये स्कोर बोर्ड चेक करो, आपको इसमें अच्छे से नज़र आ रहा होगा जो पहली टीम बैटिंग करती है और बैट्समैन क्यों परफॉर्मेंस दे रहे होते हैं। Saim Ayub एक सौ छप्पन रन मार गए, उस्मान खान पचहत्तर रन मार गए, अवैस फिफ्टी कर गया। पहले तीन बैट्समैन ने ही सारा टोटल सेट कर दिया था आने वाली टीम के लिए। बाद में तो छान बुरा था बेचारे, उन लोगों को थोड़ी थोड़ी बाल मिली, वो खेलते गए। सेकंड टीम पर जो बैटिंग करती है चैंपियन कप में, उनकी सूरत हाल ये है। कैप्टन आते हैं, कैप्टन इसने कहा था, स्टेटमेंट भी दिया था, मैं डिफिकल्ट सिचुएशन में खेलूंगा। डिफिकल्ट सिचुएशन से मुराद था उसका मिडल ऑर्डर में मैं खेलूंगा, मिडल ऑर्डर में मैं बैटिंग करूंगा चैंपियन कप में। लेकिन आज इसको मौका मिला ओपनर आने का, ओपनर आया सिर्फ और सिर्फ उन्नीस रन। इंटेंट शो करने वाले हमारे टेस्ट कैप्टन शान मसूद, अल्हम्दुलिल्लाह स्कोर चेक करो आप। babarazam पिछली मैच में सेंचुरी मार गए थे, इस दफ़ा पाँच ही बनाकर आउट हो गए। यहाँ पर फुल जो क्रेडिट जाता है इस मैच का, अगर आप क्रेडिट देना चाहते हैं वो दे, दे सकते हैं आप तैयब ताहिर और हुसैन तलत को। यकीन मानो ज़बरदस्त बैटिंग की है इन लोगों ने, डिफ़िकल्ट सिचुएशन में इन लोगों ने खेला है। इससे पहले जिस टीम ने भी सेकंड में आकर बैटिंग की थी सेकंड इनिंग में, वो 200 रन नहीं बना सके। 200 रन बड़ी दूर की बात है, कभी 97 पर आउट होकर जा रहे हैं, कभी 150 रन बना रहे हैं। ऐसी सिचुएशन होती थी सेकंड टीम जो भी आती थी बैटिंग करने के लिए। लेकिन हुसैन तलत और तैयब ताहिर ने ये प्रूव करके दिखाया कि हम एक प्रॉपर बैट्समैन है। फिर हमारे चैंपियन कप का स्टैंडर्ड बताने वाले Zaman Khan आते हैं। Zaman Khan जो बैटिंग करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, देखकर आप लोगों को मज़ा आएगा अगर आप हाईलाइट चेक करोगे तो। छः छक्के मारता है ये, छः छक्के मारता है, एक चौका भी मारता है। दो सौ बासठ के स्ट्राइक रेट से बैटिंग करता है ओडीआई में। सिर्फ 16 गेंदों पर इसने 42 रन मार दिए। अब दो बहुत से लोग ये बोल रहे थे कि चैंपियन कप हो किस वजह से रहा है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो सोच रहा था वो तो ये सोच रहा था हमें इसमें से चैंपियन मिलेंगे, चैंपियन हम ढूंढ रहे हैं। अब ये चैंपियन कैसे मिलेंगे? चैंपियन ऐसे मिलेंगे कि आपको इस पिच पर खेलते हुए बॉलर भी 50-50 मार जाएंगे, बॉलर का बस चले तो वो सेंचुरी भी मार जाएंगे। ऐसी सिचुएशन है हमारी, ये स्टैंडर्ड है हमारा। और जो हमारे मेंटोर हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वो पर मंथ कितने पैसे ले रहे हैं? 50 लाख ले रहे हैं। 50 लाख मेंटोर को दिए जा रहे हैं। जो भी खर्चा हो रहा है, बेचारे जो प्लेयर है वो तो पैड्स पर भी कपड़ा चढ़ाया होता है उन्होंने, हेलमेट पर भी कपड़ा चढ़ाया होता है, सेफ्टी का कोई पता नहीं होता, लेकिन मेंटोर को 50 लाख दिए जा रहे हैं। लॉलीपॉप ये दिया जा रहा है तो ये मेंटोर आपको चैंपियन ढूंढ कर देंगे। क्या अभी तक आपको लगा है हर मैच में ऑलमोस्ट सेंचुरी मार रहा है, कोई ना कोई प्लेयर सेंचुरी मार रहा है, कोई ऐसा प्लेयर लगा है जो पाकिस्तान टीम में जिसको शामिल कर लिया जाए? कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देने वाला आपको कोई भी प्लेयर इस पिच पर भी नहीं नजर आएगा। उस्मान खान एक मैच में सेंचुरी मारते हैं, हाँ कामरान गुलाम ने अभी तक दो सेंचुरी मारी है, तैयब ताहिर ने सेंचुरी मारी है, Saim Ayub ने क्या किया है, सेंचुरी मारी है। लेकिन उससे पहले अगर आप देखोगे इसके तीन मैच हैं, एक में छः, एक में बीस, एक में दस और चौथे मैच में जाके इसने डेढ़ सौ किए हैं। और उससे पहले जो लिस्ट देख लोगे तो आपको शर्म ही आएगी जो इसके स्टैट हैं। हाँ, अगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड चैंपियन कप में ऑलराउंडर को ढूंढ रहा है तो फिर इरफान खान नियाजी, उसने भी सेंचुरी लगाई थी पिछले मैच में और क्या ज़बरदस्त उसने सेंचुरी लगाई थी, देखकर बहुत ही मज़ा आया। लेकिन वो परफॉर्मेंस कंटिन्यू नहीं दे पा रहा। अब वो पाकिस्तान टीम की तरफ से गया था, पाकिस्तानी शाहीन की तरफ से, उसको नौ मैच में खिलाया गया, नौ मैच में उसने एक सेंचुरी मारी थी। अब भी उसने सेम ही ऐसे किया, पहला मैच तो उसको खिलाया नहीं गया, बाद में उसने दो मैच में एक सेंचुरी लगाई है। वैसे कराची किंग की तरफ से भी उसकी अच्छी परफॉर्मेंस है, फिटनेस तो सभी से अच्छी है। पाकिस्तान के जितने भी खिलाड़ी हैं फिटनेस के मुकाबले में ये बंदा ज़बरदस्त है, गुड प्लेयर है। दोस्तों मैं ये आपसे जानना चाहता हूँ, चैंपियन कप में आप लोगों को कौन सा प्लेयर ऐसा लगा कि ये चैंपियन है जो पाकिस्तान टीम के लिए खेल सकता है, पाकिस्तान टीम को डिफ़िकल्ट सिचुएशन में मैच भी जिता जितवा कर दे सकता है। इंटरनेशनल में पाकिस्तान हर बार फंस जाता है, चाहे सीरीज़ हो किसी भी कंट्री से, चाहे आईसीसी का इवेंट हो, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट टीम पाकिस्तान को हरवाती आ रही है। बांग्लादेश से भी हम आ रहे हैं, ये सिचुएशन आ गई, हम अपने घर पर ही आ रहे हैं। इंडिया को आप देखो, इंडिया किसी टीम को जीतने ही नहीं देता अपने घर पर। इंग्लैंड हो, बांग्लादेश हो, ऑस्ट्रेलिया हो, किसी भी टीम को अपने घर पर जीतने ही नहीं देता। हर क्रिकेट बोर्ड, जितने भी क्रिकेट बोर्ड है, होम का एडवांटेज लेते हैं, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जो एडवांटेज है वो दूसरी टीम के लिए रखा हुआ है। अपनी राय कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए कि आपको कौन सा चैंपियन लगा। सीरीज़ में तो आपको कोई भी नहीं नज़र आएगा, लेकिन आपस में खेल के इन लोगों को कौन सा चैंपियन लगता है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you.